COOK WITH KAUSHU में स्वागत है फ्रेंड्स आपका। तो आज मैंने ये pethe ki sabji बनाई है और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है, बिल्कुल हलवाई जैसे बनाता उसी टाइप से ये सब्ज़ी मैंने बनाई है। और अभी ये आधा किलो मैंने पेठा लिया है, इसको मैंने मोटे मोटे पीसों में काट लिया है और छिलका समेत इसको मैंने काटा। आप चाहे तो छिलका निकाल सकते हैं, छिलके के साथ भी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसको एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है। अभी सबसे पहले मैंने दो टमाटर लिए हैं, सौ ग्राम गुड़ लिया है और दो से तीन ये हरी मिर्च लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा कस लिया है। अभी मसाले यूज़ करते हैं तो मसाले मैंने सबसे पहले एक चम्मच हल्दी लिया है, आमचूर पाउडर लिया है और ये धनिया पाउडर लिया है, जीरा पाउडर लिया है भुना हुआ और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लिया है। ये तीखी कम होती है लेकिन इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है। और अब हम कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। तीन से चार चम्मच सरसों का तेल लेंगे। सरसों का तेल यूज़ करना, इससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैंने ये मेथी दाना डाला है, राई डाल ली है, जीरा डाला है और ये थोड़ा सा कलौंजी डाला है, तेज़ पत्ता डाला है और दो साबुत लाल मिर्च डाल ली है। आप चाहे तो खाली मेथी दाना ही डाल सकते हैं, मेथी दाना से भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और ये हरी मिर्च डाल दिया, साथ में मैंने अदरक कसी हुई थी इसको डाल दिया और इसको सिर्फ दो से तीन सेकंड के लिए इसको हल्का सा हिलाएंगे। और इसके बाद हम इसके अंदर ये मसाले जो रखे थे बना के पहले ही, इनको हम डाल देंगे। तो इसको भी बस सिर्फ ऐसे एक दो बार घुमाएंगे ताकि तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको ज़्यादा जलाना नहीं है, नहीं तो जल जाते हैं और सब्ज़ी का टेस्ट है वो बिल्कुल बेकार हो जाता है। इससे क्या है, कलर बहुत अच्छा आता है अगर हम तेल में मसाले डालते हैं तो। और अभी मैंने टमाटर डाल लिए हैं। टमाटर डालकर हम इसको अच्छे से पकाएंगे। जब तक ये तेल छोड़ने लगेगा तब तक हम इसको टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। तो देख सकते हैं ये तेल छोड़ने लग गया है, टमाटर टमाटर अच्छे से पक चुका। अभी हम ये पेठा डाल देंगे, अच्छे से पेठे को मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। तो पेठा मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसको अभी हम ढक देंगे, दो से तीन मिनट के लिए ढक के पकाएंगे पहले। तो इसको मैंने ढक कर रख दिया और इसको ढके हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अभी हम चेक कर लेते हैं। तो सब्जी मसाला वो अच्छे सब्जी मिक्स हो चुका है, पका नहीं है लेकिन अभी ये। तो अब इसके अंदर हम जो गुड़ है, सौ ग्राम गुड़ मैंने कस के रखा हुआ है, वो डाल लेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुड़ को। तो गुड़ को मिक्स करने के बाद इसको हम फिर से ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। तो मैंने इसको ढक दिया है और पाँच से सात मिनट बाद चेक करते हैं। तो ये देख सकते हैं इस, इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो जाता है और कितना टेस्टी कलर लग रहा है। साथ में खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है, खट्टा मीठा टेस्ट बनता है, वो बहुत ही अच्छा लगता है। और अभी मैंने पानी डाला है तो मैंने एक ही कप पानी डाला है। आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको तरी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। और अब इसको हम ढककर बिल्कुल धीरे धीरे गैस करके इसको पकाएंगे। जब तक ये पकेगा नहीं तब तक इसको हम लगातार ढक देंगे और पका लेंगे। तो ये पककर हमारी सब्ज़ी बनकर वो तैयार है। और खटाई के लिए मैंने थोड़ा सा अमचूर पाउडर और डाल दिया है और क्रश करके जो कसूरी मेथी होती है वो डाल दिया है। तो हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनकर तैयार है फ्रेंड्स। अगर आपकी सब्ज़ी ऐसे नहीं बनती तो आप सीटी भी लगवा सकते हैं।
तो अभी लास्ट में मैंने हरा धनिया डाल लिया है और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो पूरी के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, तो इसके लिए मैंने पूरी भी बनाया है। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी कैसी लगती है? अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।